आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सतनाम सिंह। दोस्तों, हर बार की तरह मैं इस बार फिर से बाई मंथली Monetary Policy की हाईलाइट लेकर आया हूं। आपको बता दूं, 9 अक्टूबर को RBI के द्वारा जो MPC की कमेटी है वो यहां पर Monetary Policy लेकर आई है। जो इंपॉर्टेंट रेट्स होते हैं, जैसे Repo Rate हो गया, रिवर्स Repo Rate हो गया, इन सभी चीज़ों के ऊपर डिस्कशंस होते हैं और साथ ही इकोनॉमी की क्या सिचुएशंस हैं, इन सब के बारे में डिस्कशन किया जाता है। तो यहाँ पर मैं आपके सामने fourth bi monetary bi monthly Monetary policy के इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स बताऊंगा। आपको बताऊंगा कि ये जो पॉलिसी है वो होनी थी 29 सितंबर से 1 अक्टूबर के बीच में, लेकिन इस Monetary Policy committee के अंदर टोटल 6 मेंबर्स होते हैं, लेकिन 3 मेंबर्स जो सरकार की तरफ से अपॉइंट कराए जाने थे वो नहीं हुए थे। ये जो कमेटी का गठन हुआ था 2016 में और इस कमेटी के अंदर टोटल 6 मेंबर्स होते हैं। 6 में से 3 RBI के होते हैं। यहाँ पर RBI के मेंबर्स पहले से ही थे, लेकिन यहाँ पर जो बाकी के 3 मेंबर्स थे उनका 4 साल का कार्यकाल पूरा हो चुका था, इसलिए 3 नए मेंबर्स का अपॉइंट किया जाना था, लेकिन सरकार ने इनको अपॉइंट नहीं किया था और इस बात को लेकर काफ़ी सारा क्रिटिसिज्म भी हुआ था। लेकिन अब जाकर फाइनली यहाँ पर 3 लोगों को अपॉइंट कर दिया गया है। जैसे कि आप यहाँ पर तीनों के नाम देख सकते हैं। पहले हैं आशिमा गोयल जी, दूसरे हैं शशांक भिड़े जी, तीसरे हैं जयंत वर्मा जी। इन तीनों मेंबर्स को MPC के अंदर अपॉइंट करे गए हैं। इनका कार्यकाल 4 साल के लिए होगा, मतलब 2020 से लेकर 2024 तक। ये तीनों सरकार के द्वारा अपॉइंट किए गए हैं। और जो बाकी के 3 RBI के मेंबर्स होते हैं, एक सबसे पहले RBI के गवर्नर होते ही हैं जो इस समय शक्तिकांत दास जी हैं, दूसरे आपके मृदुल सागर जी हैं और तीसरे हैं माइकल पात्रा। यानी कुल मिलाकर 6 मेंबर्स होते हैं Monetary Policy committee के अंदर। तो चलिए देखते हैं इस बार की जो Monetary Policy है उसमें क्या-क्या चेंजेस करे गए हैं, यहाँ पर RBI गवर्नर्स ने क्या बोला है। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आप सभी के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेटेड। तो जो 6 मेंबर्स हैं, पर दोस्तों यहाँ पर जो गेस किया जाता है कि क्या RBI अपनी Monetary Policy में जो Repo Rate है उसमें उसको गिराएगा या बढ़ाएगा। अक्सर आप सभी ने देखा होगा मीडिया के अंदर स्पेकुलेशंस होते हैं, उनका स्टैंस क्या रहा अभी तक, क्या वो हॉकिंस स्टैंस रखते हैं या डॉविंस स्टैंस। जब डॉविंस स्टैंस की बात होती है तो ऐसा माना जाता है कि Repo Rate कम रखना चाहते हैं, और जब हॉकिंस स्टैंस होता है तो उसका मतलब Repo Rate को ऊपर रखना चाहते हैं, Inflation को कम रखना चाहते हैं। दोस्तों इस पिक्चर के थ्रू आप सब देख सकते हैं कि जो माइकल पात्रा है वो हॉकिंस स्टैंस रख स्टैंस को रखते हैं, और जो 2 मेंबर्स हैं वो न्यूट्रल रखते हैं, और बाकी के जो 3 मेंबर्स हैं वो डोविंस स्टैंस रखते हैं। मतलब कि ऐसा अनुमान लगाया जा रहा था कि Repo Rate में शायद गिरावट हो सकती है। इस बार की Monetary Policy committee के सामने काफ़ी बड़ा चैलेंज था। एक तो चैलेंज था कि ग्रोथ के प्रोस्पेक्टस से, और दूसरी तरफ Inflation आपका काफ़ी हाई चल रहा है, 6% का जो RBI का टारगेट रहता है उससे काफ़ी ज़्यादा आगे है। तो दोनों के बीच में बैलेंस बनाना काफ़ी मुश्किल काम होता है। अगर हमें ग्रोथ को बढ़ाना है तो Repo Rate कम करना होगा, जो कि ऑलरेडी Repo Rate यहाँ पर 4% पर चल रहा है।
और दूसरी ओर अगर हमें Inflation को कंट्रोल करना है तो Repo Rate को अधिकतर देखा गया है कि बढ़ाया जाता है। साथ ही आपको बता दूं, इस पॉलिसी में स्टैंस के बारे में भी चर्चा की गई है, की जाती है। पिछले काफ़ी समय में जो स्टैंस है वो अनचेंज है, मतलब एकोमोडेटिव है। एकोमोडेटिव का मीनिंग होता है कि आगे आने वाले मंथ में ऐसा हो सकता है कि Repo Rate को मे बी कम करा जाए, मतलब इंक्रीज नहीं करेंगे ऐसा माना जाता है। और अगर स्टैंस न्यूट्रल हो जाता है तो कुछ भी हो जाता है। और अगर ये जो स्टैंस है वह कैलिब्रेटेड टाइटनिंग है तो इसका मतलब Repo Rate बढ़ाया जा सकता है आगे आने वाले मंथ्स में। दोस्तों, साथ ही आपको बता दूं कि चालू वित्त वर्ष के छह महीने गुजर जाने के बाद भारतीय रिजर्व बैंक RBI ने विकास दर को लेकर स्थिति स्पष्ट की है। शुक्रवार को Monetary Policy की समीक्षा करते हुए RBI गवर्नर डॉक्टर शक्तिकांत दास ने वर्ष 2020-21 के दौरान देश की जो इकोनॉमी में साढ़े नौ फीसद की गिरावट होने का अनुमान लगाया है। हालांकि अप्रैल 2021 से शुरू होने वाले वित्त वर्ष में हालात तेजी से बदलने की उम्मीद जताते हुए उन्होंने 10.1% की आर्थिक विकास दर की बात कही है। RBI का कहना है कि चालू वित्त वर्ष की शुरुआती तीनों तिमाहियों में विकास दर नकारात्मक रहेगी, जो अंतिम तिमाही जनवरी मार्च 2021 में 0.5% के सकारात्मक स्तर पर पहुंच सकती है। बैंक ने अप्रैल जून 2021 की तिमाही में विकास दर 20.6% रहने की बात कही है, लेकिन ये स्थिति तब रहेगी जब कोविड काबू में हो जाए, घरेलू बाजार में मांग की स्थिति बेहतर हो और वैश्विक हालात भी सकारात्मक हो। साथ ही दोस्तों आपको बता दूं, जो नई अपॉइंट हुई है Monetary Policy committee MPC के मेंबर्स की, उनकी बैठक के बाद शुक्रवार को इसके फैसले की जानकारी देते हुए RBI गवर्नर ने Repo Rate में कोई बदलाव नहीं करते हुए इसे 4% पर बरकरार रखा है। आपको बता दूं, Repo Rate वह दर होती है जिस पर बैंक अल्पकालिक जरूरतों को पूरा करने के लिए RBI से कर्ज लेते हैं। ये सस्ती होती है तो बैंकों के लिए होम, ऑटो और पर्सनल लोन जैसी सावधि खुदरा कर्ज की दरों को कम कर रखने में सहूलियत होती है। और साथ ही आपको बता दूं, Repo Rate की तरह रिवर्स Repo Rate जैसी अन्य किसी भी दरों में भी कोई बदलाव नहीं किया गया है। हालांकि Monetary Policy की जो अनाउंसमेंट में ऐसे कई उपाय हैं जो बैंकों को ज़्यादा कर्ज देने की प्रोत्साहित करेंगे और बैंक सेवा की, Banking सेवा की गुणवत्ता बढ़ाएंगे। और दोस्तों आपको बता दूं, अब चौबीसों घंटे इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से पेमेंट सेटलमेंट करने की सुविधा दिसंबर महीने से शुरू हो जाएगी। और साथ ही आपको बता दूं, जो होम लोन को लेकर नियमों में बदलाव किया गया है ताकि बैंक्स और एनबीएफसीज यानी नॉन Banking फाइनेंशियल कंपनी ज़्यादा होम लोन वितरित कर सकें। और साथ ही बॉन्ड मार्केट व कॉरपोरेट सेक्टर की मदद के लिए दूसरी घोषणाएं भी हैं जिसमें इकोनॉमी को पटरी पर लाने की में मदद मिलेगी। और साथ ही आपके लिए यह भी जानना बहुत ज़रूरी है कि वित्त वर्ष की पहली तिमाही यानी सितंबर यानी अप्रैल सितंबर 2020 जाने के बाद RBI ने सा-, RBI ने सालाना विकास दर को लेकर स्थिति स्पष्ट की है। दोस्तों आप सभी को पता होगा, लॉकडाउन की वजह से अप्रैल दो जू अप्रैल से जून 2020 की तिमाही में इंडियन इकोनॉमी में 23.9 परसेंट की बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। वर्ल्ड बैंक ने एक दिन पहले ही भारतीय इकोनॉमी में चालू वित्त वर्ष में 9.6 फीसद की गिरावट और उसके बाद वर्ष 2021-22 में 5.4 परसेंट तथा 22 से 23 में 5.2 परसेंट की तेजी आने की अनुमान लगाया है। और दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि भारतीय रिजर्व बैंक ने 2021-22 के लिए जो महंगाई दर है वो 4.1 परसेंट रहने का अनुमान लगाया है। और साथ ही केंद्र और राज्य के संयुक्त राजकोषीय घाटे का स्तर चालू वित्त वर्ष में 12 परसेंट यानी जीडीपी के सापेक्ष और अगले वित्त वर्ष के दौरान 9 परसेंट रहने का अनुमान लगाया है। अगर बात करें अकेले केंद्र सरकार के राजकोषीय घाटे का स्तर इन दो वर्षों के दौरान क्रमशः साढ़े सात परसेंट और साढ़े पाँच परसेंट रहने के बात कही गई है। और दोस्तों, आपको बता दूं, इस Monetary Policy में RBI गवर्नर ने क्रिकेट की भाषा में समझाया है रिकवरी का फॉर्मूला। RBI गवर्नर शक्तिकांत दास के भाषण में यूएई में चल रहे आईपीएल की झलक मिली है। विकास दर में सुधार को समझाने के लिए उन्होंने ओपनिंग अकाउंट, स्ट्राइक फॉर्म और स्लॉग ओवर्स का बखूबी इस्तेमाल किया है। RBI गवर्नर ने कहा कि खाता खोलने की जिम्मेदारी उन सेक्टर्स पर है जो महामारी के दौरान भी जीवंतता दिखाने वाले और बहुत अधिक मानव श्रम का इस्तेमाल करने वाले हैं। इनमें कृषि, एफएमसीजी, ऑटो, फार्मा और नवीन ऊर्जा जैसे सेक्टर्स होंगे। स्ट्राइक फॉर्म में वह सेक्टर्स होंगे जिनमें स्थिति अब धीरे-धीरे सुधर रही है और जो इकोनॉमी को गति देने में मददगार होंगे। थर्ड कैटेगरी उन सेक्टर्स की होगी जिन्हें पारी के आखिरी ओवर्स यानी स्लॉग ओवर्स का सामना करना होगा। इनमें वह हैं जो शारीरिक दूरी के नियमों के चलते सबसे अधिक प्रभावित हुए हैं। और दोस्तों, यहाँ ये भी जानना बहुत ही ज़रूरी है कि इसमें आम आदमी को कितनी राहत मिलेगी। सीधे तौर पर Repo Rate और रिवर्स Repo Rate में कोई भी बदलाव नहीं होने से खुदरा लोन की जो ब्याज दर नहीं घटेगी, ईएमआई में भी कोई बदलाव नहीं होगा। हालांकि अगर बैंक चाहें तो अपने स्तर पर एमसीएलआर यानी marginal cost of funds based lending rate में कटौती करके नए ग्राहकों को राहत दे सकते हैं। साथ ही फिक्स्ड डिपॉजिट वाले ग्राहकों को थोड़ी राहत ज़रूर मिलेगी क्योंकि Repo Rate में बदलाव नहीं होने से उनके डिपॉजिट पर ब्याज दरें नहीं घटाई जाएंगी। आपको पता होगा कि इस वर्ष मार्च और मई मंथ में Repo Rate में कटौती के बाद ज़्यादा बैंक ज़्यादातर बैंक ने एफडी पर भी दरें घटा दी थीं। और साथ ही दोस्तों, आपको बता दूं कि RBI की इस Monetary Policy में काफ़ी सारे अहम बड़े फैसले लिए गए हैं, जैसे कि बड़े होम लोन की दरें घटने की उम्मीद काफ़ी बड़ी है। शुक्रवार को जब RBI ने बड़े होम लोन के बदले रखे जाने वाले रिस्क वेटेज की सीमा को एलटीवी यानी लोन टू वैल्यू से जोड़ने के लिए कहा, तो दोस्तों आप सभी जानते होंगे कि अभी तक होम लोन के रिस्क वेटेज को लोन की राशि और एलटीवी यानी लोन टू वैल्यू के हिसाब से तय किया जाता है। इसका मतलब यह है कि अगर लोन की राशि अधिक है तो रिस्क वेटेज अधिक होगा।
फ्राइडे को जब MPC द्वारा नए फैसले की बात कही गई तो अब इसकी गणना में लोन की राशि शामिल नहीं होगी, बल्कि ये सिर्फ अब एलटीवी यानी लोन टू वैल्यू के हिसाब के से तय होगा। दोस्तों, इस बड़े फैसले से अब बैंक खुलकर बड़े होम लोन दे सकेंगे और बैंक वेटेज कम होने से उनकी ब्याज दरों में भी काफ़ी कमी आएगी। ये जो रूल है वो नए होम लोन पर लागू होगा और 31 मार्च 2022 तक प्रभावित रहेगा। साथ ही RBI ने यह भी कहा कि एलटीवी यानी लोन टू वैल्यू 80% या इससे कम है, वहां रिस्क वेटेज की सीमा 35% की जा सकती है और जहां एलटीवी यानी लोन टू वैल्यू 80% से अधिक है, 90% से कम है, वहां रिस्क वेटेज की सीमा 50% होगी। रिस्क वेटेज कम होने से बैंक को लोन के बदले कम रकम आरक्षित रखना हो, होगा, जिसमें उनके पास कर्ज लेने के लिए अधिक राशि होगी। दोस्तों, RBI के इस फैसले से रियल एस्टेट सेक्टर में मांग को बढ़ाने में मदद मिलेगी। साथ ही आपको बता दूं कि 80% लोन टू वैल्यू का मतलब है कि बैंक मकान की कीमत का 80% लोन देगा, बाकी की जो रकम है वो खरीदार जुटाएगा। जो इस क्षेत्र के एक्सपर्ट्स हैं उनके मुताबिक अभी 75 लाख रुपए से अधिक के लोन पर कैपिटल रिजर्व की सीमा 50% है, जो अब 35% तक हो सकती है। और दोस्तों, आपको बता दूं कि RBI के नए नियमों के मुताबिक दिसंबर में चौबीसों घंटे तहत भुगतान किया जा सकेगा। मतलब आपको बता दूं कि ये जो अभी तक बैंक्स के वर्किंग डे के दौरान सुबह सात बजे से शाम छः बजे तक ही आरटीजीएस से भुगतान किया जा सकता है। इसमें क्या होगा कि भारतीय रिजर्व बैंक के इस फैसले से भारत के वित्तीय बाजार को दुनिया के वित्तीय बाजार से कनेक्ट होने में आसानी होगी। इस सुविधा के बाद भारत 24 घंटे सातों दिन भुगतान की तत्काल सुविधा देने वाला चुनिंदा देश बन जाएगा। और साथ ही आपको यह भी बता दूं कि अब पहले के मुकाबले लोन अधिक मिल सकेगा। अभी खुदरा और छोटे कारोबारों के लिए लोन की अधिकतम सीमा पाँच करोड़ है, जिसे बढ़ाकर साढ़े सात करोड़ कर दिया गया है। और साथ ही आप अगले सप्ताह तक ओपन मार्केट ऑपरेशंस के माध्यम से बाजार को बीस हज़ार करोड़ रुपए की तरलता उपलब्ध कराई जाएगी। और साथ ही इकतीस मार्च तक TLTRO के माध्यम से यानी targeted long term repo operations के जरिए बाजार में एक लाख करोड़ रुपए दिए जाएंगे। सो ये था इस वीडियो लेक्चर का कंप्लीट एनालिसिस। आई होप कि आपको इस वीडियो के थ्रू काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बगल में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन पर क्लिक कर दें, जिससे मेरे द्वारा बनाए गए हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फिर मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.